Hello friends, this is Sunil from Ads Optimizer. Friends, आज का सिर्सन है बहुत ही इंपर्टन होने वाला है जैसे ही इंपर्टन की बात करते हैं लेकिन हमरा मारे बाइन में ट्रिगर होने वाला है कि यह बहुत ही इंपर्टन टॉपिक हो सकता है आज कि प्रपके नहीं देले, let's get started अघ्ट करवाया जैसे ही आपने रियुम करवाया तो प्रेड कर दिया और देट पर गुगल पर सब्सक्राइब अपनी वॉबसाइट करने तो वो युरल लिपते हैं और उस पर क्लिक करने से न वो युरल है नहीं एक्शुली तो वो 404 अबर फसो करते हैं तो ऐसे युरल को कैसे रिवोग करने हैं तो उसके लिए हम बात करते हैं तो simply किया हम सोच कर लेते हैं कि क्या को युरल है जिसे हमें रिवोग करने हैं तो मैं टzam किया गomo यह वेक्श है जो अंटवर्ट्ल अंब्लाब्लाемся पर सिल्भी यहां तो दो इस मैं यह निर्टाट लेता हूं किसे यहां पेज है जो अंटाइटल देरेस्ट प्रावशी पोलिसी ब्लॉग और वीसे से तो हमें काम करते हैं यह अंटाइटल वाले पाइज को रिमुव पर नहीं क्लेक करतें क्लिक करने के बादें कॉपी करने के बादें अपने गूगल सर्फ से बादें करना है करना है और यहां पर आपको वो email से login करना पड़ेगा जिस email id से आपका वो search console है सो मैं यह मैंने select कर लिया select करने के बाद से यहां पर आपने click करना है यहां से आपको एक property opt करना है जैसे property opt करेंगे so magic हो जाएगा मैजिक क्या friends आपको left hand में यह removals के देम से एक head है इस पर आपने click करना है जैसे इस पर click करेंगे यह वाला dashboard आजाएगा इस पर आपने जो first जो आपका selected है वही रहेगा और इसके बाद से आपने simply new request पर click करना है जैसे new request पर click करेंगे automatically first selected है और यहाँ पर भी यह जो फोर्स वाला radio button है यह भी selected है simply आपने URL यहाँ पर paste करता है मैंने URL paste कर दिया और next पर click किया friends बोल रहा URL not in property तो friends problem problem क्या है ना problems देखें यहाँ पर देखें यहाँ पर stps के बाद colon है और दो slice है slash के बाद से www नहीं है जबकि इस वाले यह वाले में www है तो हम इसको कर देते हैं ऐसे ठीक है और उसके बाद से next पर click करेंगे ठीक है accept कर लिया ठीक है and will be blocked from google source for about six months ठीक है that's good then submit request पर click करते हैं तो friends यह था इसके थूँ आप किसी भी URL को आप temporarily block कर सकते हैं यह six months के लिए होते हैं तो friends यह था the answer for today अगर आपको maximum जितने भी URL को block करना है इस process को follow किसे definitely यहां से block कर सकते हैं and friends अगर आपको यह जानना है कि Google search console की जो hidden points होते हैं या main settings होते हैं वो क्या होते हैं उसको कैसे utilize करते हैं तो उसके लिए हमने एक dedicated video बनाया हुआ है उसका हमाई link आप पर देदूँगा आप उसको देख सकते हैं आपको बहुत सारे hidden settings आपको पता चल दाएगा जो आपको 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 website rank कराने में website को index कराने में उसमें help करेगा तो friends that's all for today if you have any questions then comment below and friend please like this video and subscribe our channel that's all for today bye bye take care